नमस्कार दोस्तों, Vaishnavi organic dairy farm में आपका स्वागत है। आज मैं आपको पशुपालन कैलेंडर के द्वारा अक्टूबर और नवंबर माह के पशुओं के लिए कुछ आवश्यक सुझाव के बारे में जानकारी देना चाहता हूं। अक्टूबर माह, इस माह में सर्दी का असर शुरू हो जाता है, अतः ठंड से बचने के लिए उचित प्रबंध कर लिया जाना चाहिए। सर्दी के मौसम में गाय भैंस के ब्याने का प्रतिशत सबसे ज़्यादा रहता है, अतः माता एवं बच्चों दोनों के लिए संतुलित आहार, मौसम संबंधित बचाव एवं पर्याप्त आवश्यक आवास की आवश्यकता कर ली जानी चाहिए। इस माह में जई बरसीम उत्तम किस्म मिट्टी के अनुसार बो देना चाहिए, जिससे कि पशुओं को पर्याप्त मात्रा में हरा चारा मिलता रहे। FMD का टीकाकरण अगर नहीं करवाए हो तो इसे अवश्य करवा लें तथा बीमारी फैलने पर पोटेशियम परमैंगनेट सोल्यूशन 1% से घाव को धोते रहना चाहिए एवं नज़दीकी पशु चिकित्सालय से सलाह लेनी चाहिए। संभावित क्षेत्र में एंथ्रेक्स का भी टीकाकरण करवा लेना बेहतर होगा। ठंड से बचने के लिए पशुओं को 25 ग्राम से 50 ग्राम प्रत्येक दिन गुड़ खिलाना चाहिए। चूँकि हरा चारा की अधिकता रहती है, अतः इसे संतुलित मात्रा में ही दिया जाना चाहिए। एक शेष बचे हरा चारा को भविष्य के लिए सुरक्षित करने हेतु पुआल साइलेज बना लिया जाना चाहिए। दुधारू पशुओं को 50 से 100 ml तरल कैल्शियम फास्फोरस पिलाया जाना चाहिए, जिससे उनके अंदर कैल्शियम और फास्फोरस की जो कमी हो जाती है ज़्यादा दूध उत्पादन से, वो पूरा हो सकता है। कभी कभी इस मौसम में कुछ जगहों पर HS या BQ की भी छिटपुट बीमारी देखने को मिलती है। ऐसी स्थिति से बचने के लिए टीका नहीं दिए गए पशुओं को टीकाकरण करवा लेना चाहिए एवं पीड़ित पशुओं को पशु चिकित्सक की देख रेख में चिकित्सा करवानी चाहिए। रूटीन चक्रीय डिवर्मिंग पर ध्यान देना चाहिए। पशुओं को एसिडोसिस आफरा से बचने के लिए संतुलित हरा चारा एवं दाना देना चाहिए तथा बच्चा देने वाले मादा को संतुलित आहार एवं हल्का व्यायाम करवाते रहना चाहिए। अगर पशुपालक बंधु डेयरी फार्मिंग करते हो तो सभी पशुओं को प्रातः बेला में गहन निरीक्षण करना श्रेयस्कर होगा। इस माह तक जो है पशु पशुशाला को बाह्य परजीवियों से बचाने के लिए स्प्रे, पेंटिंग एवं पशुओं के लिए डिपिंग स्प्रे का उपयोग करना चाहिए। तो खेती बाड़ी एवं पशु प्रबंधन में यथासंभव सामंजस्य बनाए रखना चाहिए। इस माह में सर्दी का मौसम शुरू हो जाता है, अतः पशुओं का सर्दी से बचाव का उचित प्रबंध करना चाहिए। इस माह में नवंबर माह में मौसम में बदलाव सर्दी में से गर्मी की ओर आरंभ हो जाता है, अतः पशुओं को सर्दी से बचाने के उपाय करना चाहिए तथा रात में पशुओं को खुले में नहीं बांधना चाहिए। पशु गृह को इस मौसम में साफ सुथरा एवं सूखा रखना चाहिए। पशुओं की रोग प्रतिरोधक क्षमता बनी रहे, इसके लिए प्रतिदिन निर्धारित मात्रा में खनिज मिश्रण दाना में मिला कर देना चाहिए। यदि पशुओं को अब तक खुरपका मुंहपका, PPR, enterotoxaemia या चेचक इत्यादि रोगों का टीकाकरण नहीं कराया है तो इस माह में अवश्य करा लेना चाहिए। पशु स्वस्थ रहे, इस उत्पादकता बनी रहे, इसके लिए पशुओं को अंतः परजीवी से बचाव हेतु कृमिनाशक दवा का उचित खुराक पशु चिकित्सक के सलाह पर अवश्य दें। पशुओं के लिए रबी की चारा फसलें बरसीम, लूसर्न, जई इत्यादि की बुआई यदि की गई है तो इस माह तक अवश्य कर लें। यदि बुआई हो चुकी है तो बुआई के 20 से 25 दिन तक सिंचाई अवश्य कर देना चाहिए। विपरीत परिस्थितियाँ अर्थात जब हरा चारा का अभाव हो उस समय के लिए चारे का संग्रहण हे तथा साइलेज के रूप में कर लेना चाहिए। भैंस को गर्भित करने का यह उचित माह होता है और ख़ास करके बरसीम की बुआई माह के अंत तक अवश्य पूरी कर लेना चाहिए। और दोस्तों, पशुपालक भाइयों को ध्यान देना चाहिए कि नवंबर में आप जो है पशुओं का डिवर्मिंग भी टाइम से कराना चाहिए। Thank you, धन्यवाद। Vaishnavi organic dairy farm.